नमस्कार दोस्तों आपके अपने लोग पर ये चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज की ये वीडियो आप सभी राजिस्तान वाश्युक लेगवार फिर से बहुती खास रहने वाली है इसी के साथ में आप सभी के लिए बहुती बड़ी बिग ब्रेकिंग नहीं हो जाए कि जिस प्रकार से हम सोच रहे थे आखिर वही हुआ और प्रिदेश में आज से लोग डाउन शुरू हो गया है दोस्तो यह पैसला मुक्य मंत्री असो गैलोद के दारा मजबूरन इस्तिते में लिया गया है कि जिस प्रकार से प्रिदेश में कोरोन वाइरेस का संक्रमन फैल रहा है इस्तिती बहुती गंबीर हो गई है आपको बता दे कि स्कूल कोलेज के साथ धार्मिक स्तल सब कुछ बंद कर दिये गए है और नई गाइडलाइन जारी की गई है दसवी बारवी की जो परिचाएं वो इस्तेकित कर दी गई है इसी के साथ में आठवी नवी और ग्यारवी दोस्तो ये विद्यारती अब की बार फिर से अगली कक्छाओं में प्रमोट किये जाएंगे यहाँ पर एक बार आप न्यूज देख लीजिए दोस्तो पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें क्योंकि राजस्तान से हर प्रकार की कबर इस चैनल माद्यम से आपको मिलती रहे हैं इसी के साथ में राजस्तान के किस जिले से आप इस वीडियो को देख रहे हैं कोमेंट बोक्स में आपका जिला अवे से लिखे हैं ताके हमें पता चल सके कि आप हमारी वीडियो इस जले से देख रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं राजिस्थान सरकार मुख्यमंत्री जन्संपर्क प्रकोष्ट कोरोना संक्रमन को देखते विए राजिसरकार का ये महतपूर्ण निने लिया गया है। मादिजबेक सिक्षा बोर्ड की 10 वी एंवं 12 वी की परिक्षा इस्तेगेत हैं वहीं 8 वी नवी एंवं 11 वी के जो विद्यारती हैं वो अगली काक्चाव में प्रमोट होंगी। ये मुख्य मंत्री असो गलत को द्वारा बड़ा फैसला लिया गया है और इसी के साथ में जो सिक्षा मंत्री है राजिस्तान के गोविन्द सिंग डोटा असरा उन्होंने भी इस सम्मंद में चर्चा की है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस परकार से कोरोना वारिस के संग्रमन को देखते हुए लगातार बड़े-बड़े फैसली लिये जा रही हैं। एसा नहीं है कि हमारा फिर्देशी में ही कोरोना संग्रमन के आज़ विस्पोर्ट हुआ है। नई जानकार लेकर धन्यवाद दोस्तों।